परिचय जबकि प्राणी गतिशील, परपोशित, बहु कोशिक, जलिय, स्थलिय या व्रिक्षिय होते हैं, तो आओ, अपने इस अध्याय में प्राणी जगत के बारे में विस्तार से चर्चा करें. उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. प्राणी क्या हैं? ये परिभाशित करना, विभिन प्रकार के प्राणियों के विशय में जानना, प्राणी जगत के विविद अभिलक्षनों को समझना, संगठन के विविद इस्तरों के विशय में जानना, शरीर सम्मिती को समझना, दुईकोरिक तथा त्रिकोरिक संगठ प्राणी जगत के विभिन वर्गों के विशय में जानना, अक्षे रूकियों के विभिन अभिलक्षणों को समझना, पोरी फेरा के विभिन अभिलक्षणों को पहचानना, सिलेंट्रेटा के विभिन अभिलक्षणों को पहचानना, टीनो फोर के विभिन अभिलक्षणों को पहचानना, प्राणी जगत प्राणियों की शरीर योजना निर्धारित हो जाती है क्यूंकि वे विक्सित होते हैं, हाला की कुछ अपने जीवन में कायांतरण की प्रक्रिया से होकर गुजरते हैं, अधिकतर प्राणी चर होते हैं, अर्थात वे स्वता तथा स्वतंत्र रूप से गती कर सकते हैं, सभी प्राणी परपोशित होते हैं, अर्थात उन्हें भरण पोशन के लिए अन्य जीवों का अंत ग्रहन करना होता है, प्राणी जगत को निम्न आधार पर वर्गिक्रित किया गया है, कोशिकाओं की वेवस्था, शरीर सम्मिति, प्रागोहा की प्रावृत्ति, पाचन तंत्र का प्रतिरूप, परी संचरन तंत्र का प्रतिरूप, जनन तंत्र का प्रतिरूप, संगठन का स्तर सिलेन्ट्रेटा में समान्कारय कर रही कोशिकाएं उतकों में व्यवस्थित होती हैं इस प्रकार इसे संगठन का उतक स्तर कहते हैं। प्लेटी हेलमिथीस में उतक अंगों का निर्मान करने के लिए सम्हुबद्ध होते हैं। प्रतेक एक विशिष्ट कारे के लिए विशिष्ट होते हैं। इसे संगठन का अंग इस्तर कहा जाता है। प्राणियों के विभिन समुह के अंग इस्तर कहा जाता है। राणियों के विभिन समोहों के अंग इस्तर कहा जाता है। मुख तथा गुदा उधारण के लिए प्लेटी हेलमिथीज के पाचन तंत्र में शरीर के बाहर की ओर एकल मुख द्वार होता है, जो गुदा के रूप में कारे करता है, तथा इस प्रकार इसे अपून कहते हैं। परी संचरन तंत्र दो प्रकार के हो सकते हैं। खुले प्रकार में रक्त का बहाव हिर्दय से सीधे बाहर भेजा जाता है, तथा कोशिका एवं उतक इसमें डूबे रहते हैं। बंद परी संचरण में रक्त का संचार हिर्दे से भिन भिन व्यास की वाहिकाउं के द्वारा होता है। उधारण, धमनी, शिरा तथा कोशिकाएं। सम्मिती प्राणियों को उनकी सम्मिती के आधार पर भी शिरणी बद्ध किया जा सकता है। आसम्मिती, अरिय सम्मिती, दुई पाश्व सम्मिती स्पंज मुख्यता असम्मिती होते हैं अर्थात किसी भी केंद्रिय अक्ष से गुजरने वाली रेखा इन्हें दो बराबर भागों में विभाजित नहीं करती जब किसी भी केंद्रिय आक्ष से गुजरने वाली रेखा, प्राणी के शरीर को दो समरूप भागों में विभाजित करती है, तो इसे अरिये सम्मिती कहते हैं सिलेंट्रेटा, टीनोफोर तथा एकाइनोटर्म में इसी प्रकार की शरीर योजना होती है, एनलिट, और्थोपोडा जैसे प्राणियों में शरीर दो समरूप दाएं एवं बाएं भाग में बांटा जा सकता है, इनमें केवल एक ही आक्ष्य होता है, वो दुई पाशु सम् प्रदेशन करता है, दुई कोरिक तथा त्रिकोरिक संगठन, जिन प्राणियों में कोशिकाएं दू प्रूनिये स्तरों में वैवस्थित होती हैं, एक बाहे एक्टुडर्म अर्थाथ बाहे तवचा तथा एक आंतरिक एंटोडर्म अर्थाथ आंतरिक तवचा, वे एक अविभाजित इस्तर में सोगलिया बाहे तवचा तथा आंतरिक तवचा के बीच में उपस्तित है। वे प्राणि जिनके विक्सित भून में तृतिय भूनिये स्तर मीजो डर्म होता है त्रिकोर की कहलाते हैं, जैसे प्लेटी हैलमिथीस से रज्युकी तक। प्रागोहा यानी सिलोम वर्गी करण में शरीर भित्ती तथा आहार नाल के बीच में गोहा की उपस्तिती अत्वा अनुपस्तिती वर्गी करण का मेतपून आधार है। मीजो डर्म मध्य त्वचा से आच्छादित शरीर गोहा को दे गोहा कहते हैं तथा इस से युक्त प्राणी को प्रागोही प्राणी कहते हैं। उधारन, एनिलिट, मोलस्क, और्थोपोडा, एकाइनोडर्म, हैमी वफाड़िट तथा कॉड़िट। कुछ प्राणियों में ये गोहा मीजो डर्म से आच्छादित नहीं होती, बलकि मध्य त्वचा यानि मीजो डर्म, बाहे त्वचा एवं अन्ता त्वचा के बीच विक्री हुई थैली के रूप में पाई चाती है। उन्हें कुट गोही कहते हैं, जैसे की हैस कैलमिथीज। जिन प्राणियों में शरीर गोहा अनुपस्तित होती है, उन्हें आगोही ये कहते हैं, जैसे की प्लेटी हैलमिथीज। कुछ प्राणियों में शरीर बाहे तथा आंतरिक दोनों और शरीनी बद्ध खंडों में विभाजित होता है, जिन में कुछ अंगों की क्रमिक पुन्रवृत्ति होती है, उस प्रक्रिया को खंडी भवन कहते हैं। उधारण के लिए एक केचुए में शरीर का विखंडी-खंडी भवन होता है, और ये विखंडा आवस्था कहलाती है। प्रिष्ट रज्जू एक मध्धे त्वचा से बनी शला का रूपी सनजना होती है, जो कुछ प्राणियों में भ्रूणिये परिवर्धन विकास के समय प्रिष्ट सतह में बनी होती है। प्रिष्ट रज्जू युक्त प्राणि को रज्जू की यानी काड़ेट कहते हैं, जैसे यूरो कोर डर्ट्स, से फरलो डाटा, वे प्राणि जिन में प्रिष्ट रज्जू नहीं होती है, उन्हें अरुज्जू की यानी नौन काड़ेट कहते हैं, जैसे पोरी फेरा से एक इनो डम तक। ये बाहरी सुरोतों से भोजन ग्रहन करते हैं। वो अपना भोजन निकलते हैं तथा भोजन को शरीर के अंदर पचाते हैं। प्राणी जगत का वर्गी करण। प्राणी जगत का विभाजन दो मुख्य लक्षणों के आधार पर किया गया है। आकशेरू की वे प्राणी जिनमें मेरु दंड नहीं पाया जाता है। प्राणी जगत को मुख्य रूप से चित्र में दिये गए समान लक्षणों के आधार पर वर्गी करित किया जाता है। प्राणी जगत नौ संगों में विभाजित है। आकशेरू की जैसा हम पहले कह चुके हैं कि आकशेरू की वो प्राणी होते हैं जिनमें मेरु दंड नहीं होता है। एक कड़ी बहरी परतवाला कंकाल वह आच्छा दन होता है जो शरीर की रक्षा करता है तथा उसे सहरा प्रदान करता है। कीटों तथा कुछ आकशेरू कियों में कंकाल पाय जाता है। प्राणी जगत में 97 प्रतिशत प्राणी आकशेरू की हैं। इन में से कुछ तालाबों में, कुछ सागरों में तथा अन्य जलिये परिवेश में पाय जा सकते हैं। आकशेरू कियों के 6 समों होते हैं। पोरिफेरा यानि स्पंज, सलैंट्रेता यानि नाइटेरिया, टिनोफूर यानि समुदरी वालनट, प्लेटी हेलमिथीस यानि चप्टे क्रिमी, एसकेल में थीज यानि گोल क्रिमी, एनिलीडा यानि खंडी भवन वाले क्रिमी। पोरिफेरा पोरिफेराकार्थ है रंद्र होना इस संग के प्राणियों को समानिता स्पंज कहते हैं ये समानिता जलिए अधिकतर सागर तट्ये, स्थावर या मुक्त रूप से तैडने वाले लवणिये एवं अरिये सम्मिती प्राणी होते हैं ये अधिकतर असम्मिती प्राणी होते हैं तथा अधिकतर समुदरी होते हैं। ये पौधे जैसे दिखते हैं। ये एकी इस्थान पर स्थिर रहते हैं। ये आदि बहु कोशिक प्राणी हैं। तथा इन में कोशिकी इस्थर का संगठन होता है। स्पंजो में जल परिवहन या नालतंतर पाया जाता है. जल सुक्षम, रंदर आस्ट्रिया द्वारा शरीर की केंडरिये स्पंजगोहा यानि स्पंजो शील में प्रवेश करता है, तथा बढ़े रंदर आस्वूफलम द्वारा बाहर निकलता है. जल परिवहन का ये रास्ता भोजन जमा करने, श्वासन तथा अप्षिस्ट पदार्थों को उस सर्जित करने में सहायक होता है कॉइनोसाइट या कॉलर कोशिकाएं, स्पंज गोहा तथा नाल तंद्र को स्तरित करती है अंत्रा कोशिक पाचन होता है कंकाल शरीर को आधार प्रदान करता है, जो कंटिकाओं तथा स्पंजिन तंतुओं का बना होता है स्पंज प्राणी उभै लिंगा श्रई होते हैं अंडे तथा शुक्राणूं दोनों एक द्वारा ही बनाए जाते हैं स्पंज अलेंगिक विखंडन दोरा तथा लेंगिक जनन युगमकों दोरा करते हैं निशेचन आंतरिक होता है तथा परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है जिसमें व्यस्क से भिन आकरिती का लार्वा पाया जाता है सिलेंट्रेटा नाइडेरिया शब्द को नाइडो ब्लास्ट या नाइडो साइट से लिया गया है इन नाइडो ब्लास्ट में दंश कोशिकाएं या निमेटो ब्लास्ट, स्परशक तथा शरीर पर उपस्तित होते हैं दंश कोरक यानी नाइडोब्लास्ट, स्थिरक, रक्षा तथा शिकार पकड़ने में सहयक हैं नाइडेरिया में उत्तक स्थर संगठन होता है और ये दूई कूश किये होते हैं इनमें केंद्रिये जठर समवहनी कोहा पाई जाती है जिसका मुक्धवार अधोमुक यानी हाईप्रोस्टोम होता है कुछ सदस्यों जैसे की प्रवाल में केल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ एक कंकाल पाया जाता है इनका शरीर मूल रूप से दो आकारों पालिप तथा मेडुसा से बनता है पालिप स्थावर तथा बिलनाकार होता है जैसे की हाइटरा, एडेमेसिया आधी वही मेडुसा छत्री के आकार का तथा मुक्ध प्रलावी होता है जैसे ओरेलिया या जेलिफिश ये नाइडेरिया जिनमें दूनों पालिप तथा मेडुसा दूनों रूप में पाय जाते हैं उनमें पीड़ी एकांतरण होता है जैसे ओबेलिया में पालिप अलेंगिक जनन द्वारा मेडुसा उत्पन्ने करता है तथा मेडूसा लेंगिक जनन के द्वारा पालिप उत्पन्ने करता है। उधारन, फाइसेलिया यानी पुर्तगाली युद्ध मानव, एडमसिया यानी समुद्र एनिमोन, पैनाट्यूला यानी समुद्री पिच्छ, गोर्गोनिया यानी समुद्री व्यांजन, तथा मेंटरीना यानी ब्रेन कोरल। टीनोफोर पाचन अंता कोशिक तथा अंतरा कोशिक दोनों प्रकार का होता है। जीव संदी प्रित अर्थात प्राणी के द्वारा प्रकाश उत्सर्जन करना तीनोप्राफोर की मुख्य विशेष्टा है। नर एवं मादा अलग नहीं होते हैं। जनन केवल लैंगिक होता है। निशेचन बाहे होता है तथा अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है जिसमें लार्वा आवस्था नहीं होती। उधारण प्रालूरो ब्रेकिया तथा टीनो प्रालानाथ। क्या आप जानते हैं? H.W. Wilson ने सन 1970 में स्परंज में जनन की तीवर शक्ती की खोच की थी। रॉबर्ट ग्रांट ने पौरी फेरा शब्द का स्रजन किया। लू कार्ट ने सिलेंट्रेटा शब्द दिया। स्लेंट्रेटा को उनके नाइडो ब्लास्ट की उपस्थिती की वज़ा से नाइटेरिया भी कहा जाता है। सारांश आए हमने जो कुछ सीका है उसे संक्षेप में दोहराएं। आधार भूत विशेषताओं जैसे की संगठन का इस्तर, सम्मिती, कोशिका संगठन, प्रागोहा, खंडी भावन, प्रिष्ट रज्जुआदी हमें प्राणी जगत को वर्गी कृत करने में सक्षम करते हैं। कई अन्य विशेष अभिलक्षण हैं जो की प्रतेक संग में बताई गए हैं। जल की सतह पर तैनने वाले प्राणियों या जीवों को प्रालवक कहते हैं। एनिलीडा तथा और्थोपोडा के अत्रिक्त, मध्यवेता, कॉडडेटा में भी पाई जाती है। संगठन के आधार पर प्राणियों को प्रोटा जोवा तथा मेटा जोवा में समुबध किया जाता है। जिन प्राणियों में स्विसपस्ट पाचन को ही का होती है, वे एन्टरो जोवा में सम्मिलित होते हैं। एक प्रागोहा प्रालेटी हेलमिथीस तथा नेमा टोड़ा से अनुपस्तित होती है। एक प्रागोहा एनलिडा के विकास के चरण में सर्व प्रतम प्रदशित हुई थी। प्रागोहा मीसोटर्म द्वारा आच्छातित होती है। त्रिकोरिक प्राणियों के लिए शरीर गोहा को प्रागोहा कहा जाता है। मीजोडर्म के फैलने से उतपन्न प्रागोहा को शुजोगोल कहते हैं. हेमकोल अर्थो पूडा में उतपन्न होता है. एक एंटो कॉलुमेंट आकशेरुखी समोह को एकाइनो डर्मटा कहते हैं. प्रागोही प्राणी जहां ब्लास्टो पूर गुदा में परिवर्धित होता है वे ड्यू टो रेस्टोमेट होता है। पोरीफेरा में वे बहु कोशिक प्राणी सम्मिलित होते हैं जो संगठन के कोशिक स्तर को प्रदशित करते हैं तथा जिनमें आध्य बहु कोशिक अभी लक्षन होते हैं। स्पंज दूई कोरिक होते हैं तथा श्वसनी, उत्सर्जनी, परी संचरन तंत्र तथा तंत्र का कोशिकाओं से बने होते हैं। स्पंज में नाल तंत्र पाया जाता है। एक स्पंज में सभी नालों के लिए एक सामानने प्रकोष्ट को जटराब गुहा कहा जाता है। पोरी फेरा में सरलतम प्रकार का नालतंत्र एसकन प्रकार है। शरीर की मध्यत वचा पोरी फेरा में मैसोग लिया कहते हैं। पोरी फेरा का वर्गी करण कंटिकाओं पर आधारित है। स्लेंट्रेटा में स्पर्शक तथा नाइडो ब्लास्ट होते हैं। ये अधिकतर समुंदरी इस्थावर अथवा मुक्त तैडने वाले प्राणी होते हैं। नेमाटो सिस्ट, स्थिरक, रक्षा तथा शिकार पकड़ने में सहायक होते हैं। वे इस्पर्श से सक्रिये होते हैं। नेमाटो सिस्ट में उपस्थित विशहला द्रव्वे, हाइप्रो टॉक्सिन होता है। निमाटोसिस्ट में हाइडरा निशकास्षन, शिकार के संपर्क तथा छेद करने की प्रतिक्रिया के फल सोरूप होता है.